Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक cylinder के बारे में पढ़ेंगे जी। आज cylinder की सारी प्रॉपर्टीज, cylinder का Curved Surface Area क्या होता है, Total Surface Area क्या होता है, cylinder का Volume क्या होता है और इनके Proof भी। तो बहुत ही आसान मेथड से पढ़ेंगे। Cylinder की डायग्राम आपके सामने है, cylinder दिखने में कैसा होता है यहां देखकर शायद इतनी क्लैरिटी नहीं होगी, लेकिन आपकी किचन में आप cylinder अक्सर यूज करते हो। मैं गैस cylinder की बात नहीं कर रहा हूं, सिलेंड्रिकल शेप के गिलास यूज होते हैं। ये देखिए सिलेंड्रिकल शेप का एक बर्तन मेरे हाथ में है, देखिए ध्यान से, जो बिल्कुल गोल है, नीचे उसके बेस भी गोल है, सर्कल है यानी कि सर्कुलर फॉर्म में है, ये कर्व्ड फॉर्म में है और एक ऊपर भी सर्कुलर फॉर्म में है। ये सिलेंड्रिकल शेप है जो मेरे हाथ में है, बहुत आसानी से इसको समझेंगे। सबसे पहले ध्यान से देखिए, एक नीचे जो सर्कल है, ऑब्वियसली सर्कल का कोई ना कोई रेडियस तो होगा, इसलिए इसके रेडियस को क्या सपोज कर लेते हैं, आर। और ऊपर जो सर्कल है, इस सर्कल का रेडियस भी आर, दोनों सर्कल्स का रेडियस सेम होगा, यानी कि ये किस सर्कल की बात हो रही है, नीचे वाले सर्कुलर बेस की। सर्कल है तो सेंटर से बॉर्डर तक, बाउंड्री लाइन तक, सरकमफ्रेंस तक जो हमारे पास लाइन होती है उसे क्या बोलते हैं, रेडियस बोलते हैं। तो हमने रेडियस सपोज कर लिया। और इस cylinder की ओवरऑल टोटल हाइट हम क्या सपोज कर लेते हैं, एच है। तो अब इसके फॉर्मूलाज पढ़ते हैं और फिर इसके फॉर्मूलाज का Proof पढ़ेंगे। सबसे पहले तो Curved Surface Area की बात करते हैं। Curved Surface Area, अब Curved Surface Area क्या होता है, देखिए जी, Curved Surface Area क्या होता है, इसका बाउंड्री होती है, ये देखिए ये वाला हिस्सा, ये जो चार, चारों तरफ वाला एरिया है ना, इसे क्या बोलते हैं, Curved Surface Area बोलते हैं। तो ये Curved Surface Area होता है two pi R H, two pi R H. इसका Proof अभी करेंगे हम, फिलहाल इसको याद रखिए। Curved Surface Area क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। और total surface area, total surface area, देखिए जी, Total Surface Area में ये टू पाई आर एच तो आएगा ही आएगा, ठीक है, लेकिन क्योंकि नाम से ही क्लियर है कि टोटल एरिया लेना है, टोटल एरिया मतलब एक नीचे वाला सर्कल भी ले लेना है, ऊपर वाला सर्कल भी ले लेना है। अब सर्कल्स के एरिया तो हमें पता है क्या होता है, सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर। तो एक पाई आर स्क्वायर नीचे वाला, एक पाई आर स्क्वायर ऊपर वाला, दोनों पाई आर स्क्वायर को ऐड करेंगे तो टू पाई आर स्क्वायर ऐड हो जाएगा। तो अब इनमें से two pi r common, two pi r common, तो हमारे पास बचा ब्रैकेट में क्या, एच प्लस आर। तो ये फॉर्मूला किसका हो गया, Total Surface Area का। इसके बाद बात करते हैं Volume की।
मैंने आपसे पिछले दो Lecture करवा चुका हूं, दोनों में आपको क्या बताया कि वॉल्यूम क्या है जी, बेस एरिया इंटू हाइट। अब बेस एरिया यानी कि मेरे पास बेस तो सर्कुलर बेस है, सर्कुलर का बेस का एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर है, तो बेस एरिया फिल करो पाई आर स्क्वायर, हाइट कितनी एच, यानी कि वॉल्यूम कितना होगा, पाई आर स्क्वायर एच होगा। तो अब ध्यान से देखो, हमने Total Surface Area का तो देखो Proof ही कर लिया, वॉल्यूम का Proof भी कर लिया, बच गया सिर्फ Curved Surface Area. Curved Surface Area two pi R H कैसे आया, अब इसको समझते हैं। ध्यान से देखिएगा, आपको एग्जाम्पल के साथ समझा रहे हैं। ये मान लीजिए मेरे पास रेक्टेंगुलर शीट ऑफ पेपर है। क्या है? रेक्टेंगुलर शीट ऑफ पेपर है। बड़े ध्यान से समझना। पहली चीज, पहली चीज ये कि इस पेपर से cylinder बनाया जा सकता है। Curved Surface Area of cylinder easily बनाया जा सकता है। कैसे बनाया जा सकता है? आप इसके जो कॉर्नर पॉइंट्स हैं, आप देखिए इनको जोड़ दीजिए, मैं अभी आपको करके दिखाता हूं। आप इसके पॉइंट को जोड़ दीजिए और इधर को जोड़ दीजिए, देखिए सिलेंड्रिकल शेप बन गई हमारे पास, राइट। तो अब इस चीज को समझिए कि मेरे पास एक रेक्टेंगुलर शेप का कागज है, मैं उससे क्या बनाऊंगा, cylinder बनाऊंगा जी। और उसी से ही अब देखो, जब मेरे पास इस कागज से cylinder बनता है, इस कागज से cylinder का Curved Surface Area बनता है ना, तो यानी कि जितना इस cylinder का Curved Surface Area है वो कितना होगा, जितना इस कागज का है, क्योंकि इसी कागज से ही बन रहा है। अब ये कागज तो रेक्टेंगल की शेप का है, यानी कि जितना इस रेक्टेंगल का एरिया है उतना ही स-, अ, cylinder का Curved Surface Area होगा। पहली बात तो मेरे को ये क्लियर है। तो मेरा टारगेट अब क्या है कि इस रेक्टेंगल का मैं एरिया निकालूं। अब देखो ये रेक्टेंगल मेरे सामने है, आपको नजर आ रहा है। अब इस रेक्टेंगल में क्या होता है जी, रेक्टेंगल का एरिया तो निकालते हैं, एक लेंथ होती है, एक ब्रेड्थ होती है, एक एल और एक बी। तो देखते हैं ध्यान से कैसे करना है। मान लो मैं Curved Surface Area को फिर क्या लिख रहा हूं जी, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ। इस चीज को समझिए, मैंने Curved Surface Area को क्या लिख लिया, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ लिख लिया जी। आगे क्या करेंगे, अब देखो ये मैंने यहां पर बी लिखा ब्रेड्थ। जब मैं इसी से cylinder बनाता हूं, ये देखो जब मैं इसी से क्या बना दिया, cylinder बना दिया, तो ये ब्रेड्थ क्या बन जाती है, ये ब्रेड्थ इस cylinder की हाइट बन जाती है। ये ब्रेड्थ क्या बन जाती है, इस cylinder की हाइट, जो कि एच है। तो यानी कि मैं इसको एक काम करता हूं, इसको एल मल्टीप्लाई एच लिख लेता हूं, क्योंकि ब्रेड्थ मेरे पास किसके इक्वल है जी, एच के इक्वल है। तो मेरे पास Curved Surface Area फिलहाल कितना आ गया, एल इंटू एच। अब एल क्या है, अब इसी कागज पे देखो एल क्या है, it is length of rectangle. लेकिन जब मैं इसको सिलेंड्रिकल फॉर्म में बनाता हूं तो होता क्या है, यही लेंथ जो है, ये जो लेंथ है इस कागज की, वो क्या बन जाती है, ये देखो जब इसको सर्कल बनाया ये लेंथ मेरे पास क्या बन गया, जो ऊपर वाला सर्कुलर पार्ट है उसका सरकमफ्रेंस बन जाती है। ध्यान से देखो, दोबारा देख लीजिए, ये जो लेंथ है ऊपर वाली, जब मैंने इसको Cylinder बनाया तो क्या हुआ, उसी लेंथ को गोलाई की फॉर्म में बन गया वो Cylinder, अ, सर्कल के लिए, यानी कि सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल बन गया। अब सर्कल का सरकमफ्रेंस किसके इक्वल होता है, टू पाई आर होता है, हमने पढ़ा हुआ है, यानी कि लेंथ यानी कि two pi r into h, यानी कि Curved Surface Area किसके इक्वल हो गया जी, टू पाई आर एच हो गया। यानी कि अब हमने कौन-कौन से फॉर्मूले पढ़ लिए, Curved Surface Area का Proof पढ़ा, Total Surface Area का Proof पढ़ा और Volume का Proof पढ़ा। अब ध्यान से देखिएगा, अब मान लीजिए मेरे पास ये तीनों फॉर्मूले हम पढ़ चुके हैं। अब मान लीजिए हमारे पास कुछ वैल्यूज देखते हैं। मान लीजिए रेडियस हमारे पास गिवन है सेवन सेंटीमीटर, हाइट भी कितनी गिवन है सेवन सेंटीमीटर, और हमें कहा गया कि जी Curved Surface Area निकालो, Total Surface Area निकालो और Volume निकालो। चलिए देखते हैं कैसे निकलेगा। सबसे पहले तो Curved Surface Area ये किसके इक्वल है, टू पाई आर एच। पाई की वैल्यू twenty two by seven, radius भी सेवन है, हाइट भी सेवन है, सेवन से सेवन कट गया जी। टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी टू को सेवन से करते हैं तो क्या आएगा, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, वन, सेवन टू ज़ार फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन, वन फिफ्टी फोर, और वन फिफ्टी फोर को टू से करेंगे तो क्या आएगा जी, थ्री हंड्रेड एट, यानी कि Curved Surface Area कितना आएगा, three hundred eight centimetre square, right. अब बात करते हैं Total Surface Area की। Total Surface Area का फॉर्मूला ये रहा हमारे पास, two pi r into h plus r. देखते हैं क्या बनेगा, two into twenty two by seven, radius seven है, इधर भी सेवन प्लस सेवन, ये सेवन से ये सेवन कट गया, two multiply twenty two multiply seven plus seven fourteen. तो अब हमें इनको मल्टीप्लाई करना है जी, फोर्टीन इंटू टू, यहां लिख देते हैं जी ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को किससे करना है, ट्वेंटी टू से। तो फाइनली ट्वेंटी एट को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास Total Surface Area आ जाएगा जी। आप देखते हैं ट्वेंटी एट टू ज़ार फिफ्टी सिक्स, सिक्स लिखिए, फाइव कैरी, ट्वेंटी एट टू ज़ार फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स प्लस फाइव सिक्सटी वन, यानी कि सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे पास क्या आ गया जी, Total Surface Area आ गया जी। और लास्ट हमें निकालना है Volume. चलिए Volume भी निकाल के देखते हैं एक बार। Volume का फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि twenty two by seven into radius square into height, और हाइट हमारे पास कितनी है, वो भी सेवन है, सेवन से ये सेवन कट गया, यानी कि ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई फोर्टी नाइन। ट्वेंटी टू को फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा जी, Volume आ जाएगा। अब चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, फोर्टी नाइन को टू से करेंगे तो क्या होगा जी, फोर्टी नाइन को टू से करते हैं तो नाइन्टी एट आता है, तो एट यहां पर नाइन कैरी आ गया जी।
फिर 49 को 2 से करेंगे 98 और 98 में 9 ऐड करेंगे तो 107, यानी कि 1078 और यहाँ पर सेंटीमीटर क्यूब आएगा जी। ये बन गया जी Volume of cylinder. तो आज हमने cylinder के लिए curved surface area, total surface area, volume, ये सब चीज़ें हमने पढ़ी और I hope आप सबको समझ भी आया होगा और आपने इस Lecture को एंजॉय भी किया होगा। और अगर आपको आज का Lecture पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए।